महाराष्ट्र की मुंबई पुलिस को एक धमकी भरा मैसेज आया है, जिसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जिक्र है। इस मैसेज के जरिए सीएम योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी दी गई है। मैसेज मिलने के बाद से ही महाराष्ट्र पुलिस एक्टिव हो गई है और संदेश भेजने वाले की तलाश में जुट गई है। दरअसल मुंबई के ट्रैफिक कंट्रोल सेल को एक अज्ञात नंबर से मैसेज आया, जिसमें लिखा है कि अगर योगी आदित्यनाथ ने 10 दिन के अंदर इस्तीफा नहीं दिया तो हम उन्हें बाबा सिद्दीकी की तरह मार डालेंगे। ये मैसेज शनिवार यानी 2 नवंबर की शाम को मिला है, जिसके बाद से सुरक्षा व्यवस्था अलर्ट पर है। मुंबई पुलिस अब इस मामले में आगे की जांच कर रही है, कार्रवाई करने में फिलहाल जुटी हुई है। साल 2024 में ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को कई बार जान से मारने की धमकियां मिल चुकी है। यूपी पुलिस ने धमकी देने वालों को अलग-अलग जगहों से अरेस्ट भी किया है। कभी फेसबुक एक्स तो कभी पुलिस को मैसेज के जरिए ये धमकियां मिलती रही हैं। उत्तर प्रदेश, मुंबई और बिहार से कई लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है, जिन्होंने सीएम योगी आदित्यनाथ को सोशल मीडिया के जरिए जान से मारने की धमकी दी थी। इससे पहले साल मार्च में लखनऊ के महानगर स्थित नियंत्रण कक्ष सुरक्षा मुख्यालय में शनिवार रात फोन करके सीएम योगी आदित्यनाथ को बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। ड्यूटी पर तैनात हेड कांस्टेबल उधम सिंह के अनुसार रात करीब 10 बजे कॉल आई। योगी को धमकी सीयूजी नंबर पर दी गई। युवक ने फोन किया और कहा कि सीएम योगी आदित्यनाथ को बम से उड़ा दिया जाएगा। इस पर जब सिपाही ने पूछा कि कहां से बोल रहे हो तो युवक ने तुरंत फोन काट दिया। योगी को धमकी मिलते ही हड़कंप मच गया। इस तरह दिसंबर 2023 में भी सीएम योगी श्री राम मंदिर और यूपी एसटीएफ चीफ को बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। डीजीपी मुख्यालय और एसटीएफ मुख्यालय के कंट्रोल रूम पर धमकी भरा फोन आया था। इसमें कहा गया था कि आईएस से जुड़े जुबैर खान ने एक मेल कर योगी आदित्यनाथ, तत्कालीन एसटीएफ चीफ अमिताभ यश सहित अयोध्या के राम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी दी है। वहीं इससे पहले मुंबई में एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। वो अपने विधायक बेटे जीशान सिद्दीकी के कार्यालय के पास थे, तब तीन हमलावरों ने उन पर गोलियां चला दी। इस हत्या की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई की गैंग ने ली थी। वहीं अब बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद सलमान खान को भी कई धमकियां मिली है। बाबा सिद्दीकी और सलमान खान अच्छे दोस्त थे।